आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कच्चे आम का चटपटा सा अचार। सभी लोग दादी, नानी और माँ के हाथ का अचार खाना पसंद करते हैं, तो बिल्कुल पारंपरिक तरीके से बनाएंगे हम आज आम का अचार। जब सब्जी कम पसंद आ रही हो तो भी अचार खाते हैं हम, और कभी सफ़र में भी हम पराठों के साथ अचार ले जाना पसंद करते हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना, वो भी खास ट्रिक्स के साथ।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। तो आइए देखते हैं हमारी आज की नई रेसिपी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आम का अचार बनाने के लिए मैंने एक किलो कच्चे आम लिए हैं और इन्हें मार्केट से ही कटवा कर लाई हूँ मैं, क्योंकि इसकी गुठलियाँ हार्ड है इसलिए इसे कटर के बिना नहीं काट सकते हम। अगर आपके पास कटर है तो इसे आप घर पर भी काट सकते हैं। तो इन आम के टुकड़ों में से हमें गुठलियाँ निकाल देनी है और इनके ऊपर जो वाइट परत लगी हुई है इसे भी निकाल देना है। सारे टुकड़ों को हमें किसी अच्छे नैपकिन से या कॉटन कपड़े से पोंछ लेना है। तो मैंने सारे ही टुकड़ों को अच्छे से पोंछ लिया है। अब हम इन्हें दो से तीन घंटे के लिए सुखा देंगे। अगर आपके यहाँ पे धूप आती है तो आप उसे धूप में सुखाइए। अगर आप इन्हें धूप में सुखा रहे हैं तो डेढ़ से दो घंटे तक ही सुखाना है। अगर धूप नहीं आती है तो पंखे के नीचे इसे लगभग तीन घंटे तक आप इसे सुखा दीजिए। तो इन्हें पंखे के नीचे सूखते हुए तीन घंटे हो गए हैं। तो मैं इन सारे आम के टुकड़ों को एक बर्तन में भर लूँगी। तो चलिए अब हम बनाते हैं अचार का मसाला। तो एक पैन ले लिया है मैंने और उसमें मैं वन फोर्थ कप जितनी राई डाल दूँगी। आपके पास अगर पीली सरसों है तो आप वो भी ले सकते हैं। अब मैं इसमें दो टेबलस्पून जितने मेथी दाना डाल दूँगी। इससे अचार का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। वन फोर्थ कप सौंफ यानी कि फोर टेबलस्पून जितनी सौंफ ले लेंगे हम, और साथ ही दस से बारह लौंग और दस से बारह काली मिर्च ले लेंगे हम। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है अचार का। अब गैस ऑन कर देंगे हम और धीमी आंच पर हम सारे ही मसालों को रोस्ट कर लेंगे। सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए ही इन्हें रोस्ट करना है। इन्हें सेकते हुए अच्छी सी खुशबू आने लग जाए, बस इसी स्टेज पर गैस को बंद कर दीजिए। और गैस बंद करने के बाद इन्हें हम एक प्लेट में निकाल देंगे और इसे ठंडा होने के लिए हम इसे साइड में रख देंगे।
और इसी पैन में हमें वन फोर्थ कप जितनी चना दाल लेनी है। चना दाल का फ्लेवर अचार में बहुत ही अच्छा आता है, तो इस बार आप ज़रूर डालिएगा इसे। इसे भी हम धीमी आंच पर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्की सी इसमें से नमी निकल जाए उतना ही रोस्ट करना है हमें। दो से तीन मिनट के लिए रोस्ट करने के बाद इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा करने के लिए साइड में रख देंगे। ये मसाले ठंडे हो गए हैं। इनमें से आधे मसालों को हम एक मिक्सी के जार में ले लेंगे और इन्हें दरदरा सा पीस लेंगे। तो मैंने इन्हें एक जार में ले लिया है। अब मैं इन्हें दरदरा सा पीस लूँगी। तो देखिए मैंने इस तरह से इसे दरदरा सा पीस लिया है। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह से हमें दरदरा सा ही पीसना है, इसका बारीक पाउडर नहीं बनाना है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल देंगे और इसी जार में हम चने की दाल भी आधी ले लेंगे और उन्हें भी हमें दरदरा सा पीसना है। तो देखिए इस तरह से मैंने चने की दाल को भी दरदरा सा पीस लिया है। इसे भी मैं उन्हीं मसालों के साथ प्लेट में निकाल लूँगी। तो चलिए अब हम आम के टुकड़ों में मसाला डाल देते हैं। सबसे पहले हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। मैंने यहाँ पे थ्री टेबलस्पून नमक लिया है। साथ ही वन एंड हाफ टेबलस्पून जितनी हल्दी डाल देंगे हम और साथ ही फाइव टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूंगी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वन टेबलस्पून हींग डाल देंगे हम और साथ ही हमने जो मसाला तैयार किया था उसे मिक्स करके इसमें डाल देंगे हम। आधा साबुत मसाला हमने जो रखा था वो मिला लेंगे हम इसमें और साथ ही चने की दाल ऐड कर देंगे और सभी मसालों को हम केरी के टुकड़ों के साथ मिक्स कर देंगे। वन टेबलस्पून Kalonji डाल देंगे, इसे मंगरेला भी बोलते हैं और कांदे के बीज भी बोलते हैं। अब इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। चारों तरफ से इस तरह से हिला के हम मिक्स कर देंगे। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इस पर ढक्कन लगा के इसे एक दिन के लिए छोड़ देंगे और बीच-बीच में हमें इसे ऐसे मिक्स करते जाना है। करीबन चौबीस घंटे के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो देखिए हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब चम्मच से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इसका कलर बहुत ही सुंदर आया है और अचार भी एकदम सॉफ्ट हो गया है। देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। और साथ ही मसाले भी अच्छे से गल गए हैं, चने की दाल भी अच्छे से गल गई है। देखिए आसानी से इसके टुकड़े हो रहे हैं। अब हम इसे एक कांच की बॉटल में भर देंगे। मेरे पास एक कांच की बड़ी बॉटल थी तो मैं इसी में भर रही हूँ। कांच की बॉटल में अचार लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है। बॉटल के अंदर बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए, एकदम सूखी होनी चाहिए। तो सारा अचार मैंने इसमें भर लिया है। अब हम गैस पर सरसों का तेल गरम करने के लिए रख देंगे। मैंने यहाँ पे आधा लीटर जितना सरसों का तेल लिया है। तो सरसों के तेल में जब तक धुआं ना निकले तब तक हमें इसे गरम करना है। तो देखिए अब ये गरम हो चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे और जैसे ही ये ठंडा हो जाए हम इसे अचार के अंदर डाल देंगे। सरसों के तेल में एक नेचुरल तीखापन होता है, जिसे अचार में डालने से उसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। आप अगर सरसों का तेल पसंद नहीं करते हैं तो इसकी जगह कोई और तेल भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने सारा ही तेल इसमें डाल दिया है। अब हम इसे चम्मच की हेल्प से अच्छे से प्रेस कर लेंगे। अचार पूरा ही तेल के अंदर डूबा हुआ होना चाहिए, बिल्कुल भी ऊपर नहीं दिखना चाहिए। इससे अचार में फंगस नहीं लगेगी और ये लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से तेल ऊपर तक होना चाहिए। अब हम इस अचार को रेगुलर खाने के लिए एक छोटे से जार में निकाल लेंगे ताकि रोज़ हमें इस बॉटल को खोलना ना पड़े। तो आप भी इसी तरह से एक छोटी बॉटल में निकाल दीजिए रोज़ खाने के अचार को और एंजॉय कीजिए इसके चटपटे स्वाद को। तो तैयार है हमारा चटपटा सा आम का अचार। तो आप भी मेरी तरह बनाएंगे तो आपका अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you for watching.